Hello everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. आज हम पढ़ने वाले हैं संभावित तथ्य सार प्रश्न। ये घटना चक्र में आए हुए प्रश्न हैं और घटना चक्र के प्रश्न कभी-कभी एज इट इज़ आपको पेपर में मिल जाएंगे, चाहे मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ सिविल सर्विसेज के लिए हो, शिक्षा पात्रता परीक्षा, पुलिस सब इंस्पेक्टर, रेलवे भर्ती, एसएससी, पटवारी, जो विभिन्न एग्जाम में वन लाइनर फैक्ट के रूप में आपको जीएस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे या जीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वो क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करेंगे। इन क्वेश्चंस को आपको बहुत अच्छे से एक दो बार सुनना है और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको नोट करना है। ये प्रश्न बहुत सारे एग्जाम में पहले भी पूछे जा चुके हैं और अभी आगे आने वाले एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए हमें इनको ध्यान से पढ़ना है। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? तो हिस्ट्री का क्वेश्चन है, पशुपालन के प्रमाण कहाँ से मिलते हैं? बागौर से मिलते हैं। अशुद्धियों के कारण द्रव का क्वथनांक क्या होता है? बढ़ जाता है, घट जाता है, वही रहता है। तो जब भी क्या होता है, वाटर में होगी इम्प्योरिटीज़ मिलाई जाएगी तो उसका क्वथनांक बढ़ जाएगा, क्योंकि अशुद्धि को दूर करने के लिए और अधिक उबालना पड़ेगा तो बढ़ जाएगा। सबसे पहले ब्लैक होल की जानकारी किसने दी? तो सबसे पहले ब्लैक होल की जानकारी एस चंद्रशेखर ने दी थी, इनका नाम आपको याद रखना है। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था? तो उनका नाम था सर जॉन चाइल्ड। तो जैसे बच्चे जो चाइल्ड रहते हैं उनको बच्चे भगा देते हैं, निष्कासित कर, कर देते हैं कि यहाँ से जाओ, यहाँ से जाओ। ऐसे आप याद कर लीजिए कि ईस्ट इंडिया कंपनी के किस अंग्रेज गवर्नर को गवर्नर को औरंगजेब द्वारा भारत से निष्कासित किया गया था, उनका नाम था सर जॉन चाइल्ड, याद रखिएगा। कौन लॉरेंस वक्र द्वारा मापा जाता है? मतलब लॉरेंस वक्र के द्वारा किसे मापा जाता है? तो वो आय की विषमता है। जो इक्वलिटी होती है इनकम की, उसको लॉरेंज वक्र के द्वारा क्या किया जाता है, मेजर किया जाता है। पोलियो वनस्पति के अंतर्गत अध्ययन अंतर्गत अध्ययन करते हैं, तो पैलियो वनस्पति के अंतर्गत अध्ययन करते हैं पादप जीवाश्म का, ये आपको याद रखना है। फिर जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति के अध्ययन के ज्ञान की मशीनी जगत में उपयोग को क्या कहा जाता है? तो इसे बायोनिक्स कहा जाता है।
बायोनिक्स मतलब कि जो भी जैविक जगत है उसमें जो कार्य हैं, जो पद्धति है, जो गुण है, जब उन सब की स्टडी की जाती है तो उसे वायोनॉक्स बायोनिक्स कहा जाता है। फिर मधुमक्खी पालन, मधुमक्खी का उपयोग किस, मधुमक्खी का उपयोग किया जाता है? एपियोलॉजी। एपियोलॉजी के अंतर्गत मधुमक्खियों का क्या किया जाता है? उपयोग किया जाता है। और मधुमक्खी जो शहद का प्रोडक्शन है, मतलब जो मधुमक्खी पालन है वो क्या कहलाता है, ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है।
विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय के सर्वाधिक कंकाल मानव मानव के कंकाल मिले हैं? तो ये लेख लेख हिया से मिले हैं। किस देश में आर्थिक वृद्धि की सर्वाधिक उपयुक्त माप है? तो प्रति व्यक्ति उत्पादन। प्रति व्यक्ति उत्पादन के द्वारा जो इकोनॉमिक ग्रोथ है उसको बहुत अच्छे तरीके से मापा जा सकता है। फिर एक ही कब्र से तीन मानव के कंकाल कहाँ पर मिले हैं? ये प्रश्न बहुत सारे एग्जाम में पूछा जा चुका है, एसएससी में भी पूछा गया है। ये है दमदमा। दमदमा से एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल के साक्ष्य मिले हैं। किसी देश के जीवन स्तर को प्रतिबंधित, प्रतिबिंबित होना किस से अपन पता कर सकते हैं कि किसी देश के जीवन स्तर को? तो प्रति व्यक्ति आय से पता कर सकते हैं। फिर 2001 से 2011 तक मध्य भारत के किस राज्य में निगेटिव ग्रोथ रेट देखी गई जनसंख्या की? तो नकारात्मक जन, जनसंख्या वृद्धि कहाँ पर देखी गई? नागालैंड। जो 2011 की जनगणना है, इससे जनरली प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। एक क्वेश्चन और आता है कि जो सबसे कम जनघनत्व है वो कहाँ पर देखने मिलता है? तो मिलता है वो अरुणाचल प्रदेश में। प्रति किलोमीटर आपको मिलेंगे वहाँ पर सत्रह लोग, ये भी याद रखना है। आई होप आपको ये पॉइंट याद हो रहे होंगे और समझ में आ रहे होंगे। फिर किस एक अधिनियम द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई? तो संघीय न्यायालय की स्थापना का जो कॉन्सेप्ट है वो भारत शासन अधिनियम 1935 से अपनाया गया है। इसको याद रखना है कि 1935 से संघीय न्यायालय का कॉन्सेप्ट अपनाया गया है। फिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी पर नियंत्रण हेतु परिषद का प्रावधान किस अधिनियम के द्वारा किया गया? जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी उन्होंने परिषद का प्रावधान कंपनी पर नियंत्रण रखने के लिए जो परिषद मतलब जो काउंसिल का कॉन्सेप्ट अपनाया गया था, तो जो पिट्स इंडिया एक्ट अधिनियम सत्रह सौ चौरासी का था उसके द्वारा परिषद का प्रावधान नियंत्रण के लिए अपनाया गया था, इसको याद रखना है। फिर कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई? ये प्रश्न भी पूछा गया है। सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की गई। रॉबर्ट्स ब्रूस फ्रूट कौन थे? ये एक भूगर्भ वैज्ञानिक थे, इनका नाम याद रखिएगा। फिर कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री पाषाण, कांस्य और लोह युग का त्रियुगीय विभाजन किया था, किसने किया था? तो थॉमसन नामक एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने त्रियुगीय विभाजन किया था, मतलब पाषाण, कांस्य और लोह युग में डिवाइड किया था। एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित जो तारा मतलब जो स्टार का जो एक समूह होता है उसे क्या कहा जाता है? नक्षत्र कहा जाता है, इसको भी याद रखिएगा। आर्थिक वृद्धि का परिचायक क्या है? तो वो जो वास्तविक प्रति व्यक्ति आय में सुस्थिर वृद्धि होती है उसे क्या कहा जाता है? वास्तविक आर्थिक वृद्धि का परिचायक कहा जाता है। मध्य पाषाणिक प्रसंग में पशुपालन के प्रमाण कहाँ पर मिले हैं? तो ये चौपानी मांडो में मिले हैं।
फिर जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसमें तो बहुत सारे प्रश्न दिए हैं, हम केवल उन्हीं को डिस्कस करेंगे। जैसे जो भारत की संविधान भारत की संविधान सभा की अंतिम बैठक की तिथि कौन सी थी? तो ये 24 जनवरी 1950 थी। ये प्रश्न पूछा गया है कि भारत की संविधान सभा की अंतिम बैठक की तिथि 24 जनवरी 1950 थी, इसको याद रखिएगा। किस कानून ने पहली बार भारत में एक विधान परिषद का गठन किया? तो अठारह सौ तिरपन का जो एक्ट आया था, चार्टर एक्ट, उसने क्या किया? भारत ने पहली बार विधान परिषद का सृजन किया। किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने भारत में सबसे पहले निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत की? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। जो भारतीय परिषद अधिनियम था 1892 का, उसके तहत अंग्रेजों ने भारत में कौन सी इलेक्शन कॉन्सेप्ट को अपनाया, इसको याद रखिएगा। फिर खाद्यान्न, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई, इसके साक्ष्य कहाँ से पता चलते हैं? तो नवपाषाण काल से पता चलते हैं, इसको भी याद रखना है। पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बद, नहीं बढ़ाता है। जो पृथ्वी का जो कार्बन चक्र होता है उसमें जो सी ओ टू की मात्रा है वो नहीं बढ़ती है। क्यों नहीं बढ़ती है? क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की प्रोसेस के द्वारा। <coughs> सॉरी, प्रकाश संश्लेषण की प्रोसेस कैसे होती है? तो इसमें जो वाटर होता है एच टू ओ प्लस जो सी ओ टू होता है, ये मिलके क्या बनाता है? C six H twelve O six बनाता है। तो इसको आपको याद रखना है। वाटर प्लस ओ टू होता है इसमें। पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के द्वारा इसको नहीं बढ़ाया जाता है। फिर कृष्ण छिद्र या जिसे बोलते हैं कृष्ण विवर या ब्लैक होल, इसका कॉन्सेप्ट किसने दिया था? तो एस चंद्रशेखर ने दिया था। ये प्रश्न बहुत सारे एग्जाम में आ चुका है। फिर कुछ और क्वेश्चन, जैसे 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे अधिक पॉपुलेशन किस स्टेट की है? तो उत्तर प्रदेश की है, ये आपको याद रखना है। बर्मी कल्चर में क्या किया जाता है? जो केंचुए की स्टडी होती है वो बर्मी कल्चर, बर्मी कल्चर में की जाती है। जीरंटोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो जो एज होती है, जो वृद्धावस्था होती है, तो वृद्धावस्था का अध्ययन क्या करते हैं? जीरंटोलॉजी के तहत करते हैं। फिर प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तात्कालिक कारण था? तो अंग्रेजों ने जो फ्रांसीसियों के जहाज थे उनका अधिग्रहण कर लिया था, इसीलिए फर्स्ट कर्नाटका वॉर हुआ था। कर्नाटका युद्ध किन किन के मध्य हुआ था? तो, तो अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के बीच में हुआ था। फिर वह कौन सा प्रथम यूरोपियन व्यक्ति था जिसने भू क्षेत्र अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं के झगड़े में भाग लेने की नीति को प्रारंभ किया था? तो डूप्ले। डूप्ले एक ऐसा गवर्नर, ऐसा व्यक्ति था, अंग्रेज व्यक्ति था जिसने भू क्षेत्र को अर्जित करने के उद्देश्य से भारतीय राजाओं में फूट डालने की पद्धति को अपनाया था। फिर जीरेंटोलॉजी वही है, वृद्धावस्था का अध्ययन करना। भारत में सबसे पहले मानव के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, बहुत सारे एग्जाम में ये प्रश्न आया है कि भारत में मानव के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? नर्मदा घाटी से मिले हैं, इसको याद रखना है। फिर अंतरिक्ष में ब्रिटल स्टार अंतरिक्ष में नहीं पाया जाता है, ब्रिटल स्टार अंतरिक्ष में नहीं पाया जाता है। सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका क्या है? तो जल चक्र जो है उसमें सौर विकिरण की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। मानव के द्वारा प्रयुक्त प्रथम प्रयुक्त अनाज कौन सा था? तो जौ था, इसमें याद रखिएगा, इसमें गेहूं आंसर नहीं आएगा। जो सबसे पहला प्रयुक्त अनाज था वो जौ था। फिर जल अपघटन में ऊर्जा किस रूप में उत्पन्न होती है? तो ऊष्मा के रूप में उत्पन्न होती है जल अपघटन में ऊर्जा, इसको भी याद रखना है। तारों के कारण घटित आकाशीय परिघटना क्या कहलाती है? तो कृष्ण विवर कहलाती है। इस तरीके से ये प्रश्न पूछे जाते हैं और ये रिपीट होते रहते हैं, इसीलिए हम इनको पढ़ रहे हैं। फिर सब्जी, सब्जी में काम आने वाले पौधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? ओलेरीकल्चर कहा जाता है। सब्जी के जो पौधे होते हैं उनका अध्ययन ओलेरीकल्चर कहलाता है। लेक्सिकोग्राफी क्या कहलाता है? तो जो शब्दकोश होते हैं, जो डिक्शनरी होती है, उसकी जो, जो शब्दों का संग्रह होता है, जैसे डिक्शनरी है तो डिक्शनरी में बहुत सारे हम क्या करते हैं, वर्ड्स का कलेक्शन करते हैं, तो वही कहलाता है लेक्सिकोग्राफी, इसको याद रखना है। फिर कीटों का संवर्धन जिसे हम बोलते हैं, तो कीट संवर्धन क्या है? मतलब कीटों का अध्ययन करना, कीटों की वृद्धि का अध्ययन करना, ये सब कहलाता है। विटीकल्चर क्या है? तो अंगूर और अंगूर से उत्पादित जो प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी स्टडी करना विटीकल्चर कहलाता है। फिर भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो भीमबेटका कहाँ पर स्थित है? तो रायसेन में स्थित है, रायसेन के अब्दुल्लागंज में। और ये यहाँ पर क्या है, गुफाओं के शैल चित्र मिलते हैं और 2003 में इसे यूनेस्को में शामिल किया गया। ये मध्य प्रदेश का स्थल है, इसको याद रखिएगा। फिर भारतीय अर्थव्यवस्था का लक्षण नहीं है तो प्राकृतिक संसाधनों की कमी होती है, ऐसा कोई लक्षण भारतीय अर्थव्यवस्था में नहीं होता है। जो राष्ट्रपति का ऑर्डिनेंस, ऑर्डिनेंस या अध्यादेश लाने की शक्तियां हैं तो वो किस अधिनियम के तहत दी गई हैं? तो भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत दी गई हैं। और राष्ट्रपति का जो ऑर्डिनेंस है उसका आर्टिकल क्या है? वन टू थ्री, एक सौ तेईस जो अनुच्छेद है उसमें राष्ट्रपति के ऑर्डिनेंस का वर्णन किया गया है। क्या आप बता सकते हैं कि राज्यपाल के ऑर्डिनेंस की शक्तियां किस आर्टिकल में हैं? आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। फिर 2001 से 2011 के दौरान जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर सबसे अधिक कहाँ पर रही? तो देखिए 2001 से 2011 की बात की जा रही है तो सबसे अधिक जनसंख्या की दशकीय वृद्धि दर, दशकीय एक मतलब जो 10 वर्ष में, 10 वर्ष में सर्वाधिक वृद्धि दर रही बिहार में, याद रखना है। फिर जनसंख्या के संदर्भ में किस एक को महान विभाजक वर्ष कहा जाता है? मतलब कौन सा ऐसा वर्ष था जिसे महान विभाजक वर्ष कहा कहा जाता है? यह प्रश्न एमपीपीएससी के प्रीलिम्स में भी आ चुका है, इसको ध्यान से याद कर लीजिएगा। 1931 का ऐसा वर्ष था जिसे महान विभाजक वर्ष कहा जाता है। फिर भारतीय जनसंख्या में सर्वाधिक औसत घातीय वृद्धि दर कब दर्ज की गई? देखिए, अब ये बात कर रहे हैं औसत घातीय वृद्धि दर की, तो इसको भी याद रखना है, ये 1971 से 1980 यह प्रश्न भी पूछा गया है। तारे तारे का रंग सूचक क्या है? मतलब जैसे हम देखते हैं तो हमें तारे वाइट दिखाई देते हैं, तो उनका जो रंग सूचक है वो किसके कारण पता चलता है? तो उनके टेम्परेचर के कारण पता चलता है, इसको भी याद रखना है। फिर वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं वह क्या कहलाती है? तो वह चंद्रशेखर सीमा कहलाती है। मतलब यदि तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं, उस सीमा के बाहर यदि तारे आ जाएंगे तो उनकी मृत्यु हो जाएगी। ऐसी, ऐसा कॉन्सेप्ट किसने दिया था? तो ऐसा कॉन्सेप्ट चंद्रशेखर सीमा ने दिया था, इसको याद रखिएगा। फिर पर्यावरण से अभिप्राय क्या है? तो भूमि, जल, वायु, प्रकृति, पेड़ पौधे, ये जो चारों ओर जो इनका आवरण रहता है, परिधन आवरण ही पर्यावरण कहलाता है, इसको भी याद रखिएगा। फिर कुछ और प्रश्न है, जैसे कि बताया गया है कि पर्यावरण से संबंधित कुछ और तथ्य दिए गए हैं। भारत में किस शैलाश्रय में सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो भीमबेटका, ये अभी हम पढ़ चुके हैं, वही प्रश्न फिर से आया है। पर्यावरण किससे बनता है? तो जैविकीय घटकों से और अजैविकीय घटकों से और भू आकृतिक घटकों से, इन सब का जो संयोजन होता है उससे पर्यावरण का निर्माण होता है। ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री के 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है? क्योंकि वायुमंडलीय दबाव कम हो जाता है, अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। जब जो प्रेशर रहता है उसमें क्या होता है, प्रेशर में कमी आ जाती है, जिसके कारण उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। ये आपने पढ़ा होगा साइंस में। क्रोमेटोग्राफी तकनीक क्या होती है? इसमें एक मिश्रण में एक मिश्रण के पदार्थों को अलग-अलग करने के लिए यूज़ किया जाता है। आपने प्रैक्टिकल भी किया होगा। क्रोमेटोग्राफी में आपको एक स्ट्रिप दी जाती है, उसमें फॉर एग्जांपल यदि उससे डॉट का, पेन का डॉट लगाते हैं और फिर हम ऑब्जर्व करते हैं कि इसमें कितने कलर हैं, फिर को फिर उसको एक सोल्यूशन के अंदर डिप किया जाता है और फिर इस तरीके से हमें कलर का सेपरेशन देखने के लिए मिलता है। ये टेक्निक होती है किसी भी सब्सटेंस में कौन-कौन से, किस किस मिक्सचर से वो बना है, इसका सेपरेशन करने के लिए, इसका पता लगाने के लिए कंपोनेंट का क्रोमेटोग्राफी टेक्निक यूज़ की जाती है।
पाश्चुरीकरण संबंधित है तो जो दूध का स्टरलाइजेशन होता है, जो दूध का निर्जमीकरण होता है, उससे पाश्चुरीकरण संबंधित है। फिर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बम्बई किससे मिला था? मतलब पहले पहले मुंबई का नाम बम्बई था या बॉम्बे था तो ईस्ट इंडिया कंपनी को बम्बई किससे मिला था? तो पुर्तगालियों से मिला था, इसको भी याद रखना है। फिर भारत में प्रतिवर्ष, भारत में जनगणना कितने वर्षों के अंतराल से होती है? तो प्रति दस वर्ष के अंतराल से होती है। लास्ट जनगणना कब हुई थी? 2011 में हुई थी और अब जनगणना 2021 में होनी थी, लेकिन कोविड के कारण नहीं हो पाई। अभी जो है जनगणना के आंकड़े आने वाले हैं। भारत में जनसंख्या घनत्व निरंतर क्या हुआ है, बढ़ा है कि घटा है? तो हम देखते जा रहे हैं कि निरंतर बढ़ा है। कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका। अभी आपने यदि ऑब्जर्व किया होगा तो ये क्वेश्चन हम तीसरी बार पढ़ रहे हैं और हर बार ये प्रश्न जो है वो घुमा फिरा के पूछा गया है, इसीलिए ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। इसकी पूरी हम सीरीज करेंगे और जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन वेरियस टॉपिक से हैं वो सब हम याद कर लेंगे। फिर धारणीय विकास किसके उपयोग के संदर्भ में अंतर पीढ़ीगत संवेदनशीलता का विषय है? प्राकृतिक संसाधन। इसको हम थोड़ा इजी लैंग्वेज में समझते हैं। एक्चुअली ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बात करते हैं कि हम जो रिसोर्सेज का यूज़ जिस कंडीशन में कर रहे हैं, जिस क्वालिटी में कर रहे हैं, हमारी आगे आने वाली जो जनरेशन है वो भी एज इट इज़ क्वालिटी में एटलीस्ट वही क्वालिटी रहे, उससे कम ना हो, सारे रिसोर्सेज का यूज़ कर पाएँ। तो यहाँ पर प्राकृतिक संसाधनों की बात की गई है। वर्तमान में भारत की जनसंख्या वृद्धि निम्न दौर से गुजर रही है, निश्चित रूप से गिरने की प्रवृत्ति के साथ साथ उच्च वृद्धि दर है। फिर हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चर में किस किसका अध्ययन किया जाता है? तो हॉर्टिकल्चर में पौधों का अध्ययन किया जाता है, इसको भी याद रखना है। भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई, तो प्रथम बार द्विसदनीय इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मार्क कीजिएगा। भारतीय विधान पालिका प्रथम बार द्विसदनीय बनाई गई, तो जैसे अभी हम दो सदन देखते हैं तो ये 1919 के अधिनियम के द्वारा बनाई गई। पिसीकल्चर में किसकी स्टडी की जाती है? तो पिसीकल्चर में मछली पालन का अध्ययन किया जाता है, इसको भी याद रखना है। फिर कुछ और क्वेश्चंस हैं, जैसे कि भीमबेटका की गुफाएं कहाँ स्थित हैं? देखिए फिर से वही चौथी बार क्वेश्चन आया, अब्दुल्लागंज रायसेन में स्थित हैं। सिक्किम से गुजरने वाली अक्षांश रेखा किसके, किस स्थान से होकर गुजरती है? तो जो सिक्किम से गुजरने वाली अक्षांश रेखा है वो राजस्थान से होकर गुजरती है। फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए क्या आवश्यक है? तो ये तो सभी आपको पता ही है। फिर एक नैनोमीटर बराबर कितना सेंटीमीटर होता है? तो एक नैनोमीटर में ten to the power minus seven centimetre होता है, इसको भी याद रखिएगा।
फिर किस स्थल से मानव कंकाल के साक्ष्य मिले हैं? मानव कंकाल के साथ साथ कुत्ते का कंकाल भी शवाधान से प्राप्त हुआ है। मतलब मानव का शव भी वहीं पर है और कुत्ते का शव भी वहीं पर है, ऐसा साक्ष्य मिला है बुर्ज होम से। ये प्रश्न यूपीएससी पूछ चुका है, तो इसको याद रखिएगा। किस स्थान के अंतर्गत भारतीय विधान परिषद को बजट पर बहस करने की शक्ति प्राप्त हुई? किस अधिनियम के अंतर्गत? तो एक मिनट।